अस्सलाम वालेकुम students, welcome to online science lecture class six. Students, आज हम अपने लेक्चर नंबर फिफ्टीन में चैप्टर नंबर फाइव का जो टॉपिक करेंगे उसका नाम है uses of some common elements, आम पाए जाने वाले चंद एलिमेंट्स के इस्तेमालात। We can relate the physical properties of elements to their uses. हम एलिमेंट्स के तबी ख्वास का ताल्लुक इनके इस्तेमाल के साथ जोड़ सकते हैं। Physical properties and uses of metals, धातुओं के तबी ख्वास और उसके इस्तेमाल। Metals are widely used in our everyday life due to their physical properties. हम तबी ख्वास जो होते हैं उसके बायस धातुओं धातुओं का हमारी ज़िंदगी में वसी इस्तेमाल होता है। किसकी बेस पर होता है? उनकी फिज़िकल प्रॉपर्टीज़ की वजह से जो है हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में इनका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। मेटल का पहला इस्तेमाल या पहला यूज़ क्या है? स्टेट। स्टेट कहते हैं हालत को। Most metals are found in solid state. बहुत ज़्यादातर जो मेटल्स होते हैं वो सॉलिड स्टेट में यानी कि सख्त हालत में पाए जाते हैं। हाउएवर मरकरी यानी कि एच जी इसका सिंबल है, is found in liquid state. Mercury is filled in thermometer to measure temperature. ताहम जो मरकरी होता है ये लिक्विड स्टेट में यानी कि माया हालत में पाया जाता है। मरकरी क्या है? मरकरी जो है आप लिक्विड स्टेट में होता है, ये थर्मामीटर के अंदर भरा हुआ होता है। आपने अक्सर डॉक्टर के पास कभी अगर जाने का इत्तेफाक होता है आपका, तो आपने देखा है कि डॉक्टर जब किसी का टेम्परेचर यानी कि बुखार चेक करता है तो वो थर्मामीटर होता है जो वो उसकी ज़बान के नीचे रखता है, तो उसमें क्या भरा हुआ होता है? उसमें मरकरी भरा हुआ होता है जिसकी मदद से वो टेम्परेचर को चेक करता है। Number two is hardness. Hardness means सख्ती। Most metal are hard solid. कुछ मेटल्स जो होते हैं सख्त ठोस होते हैं। For example iron is use to make steel. Iron जो है को स्टील बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है यानी कि फौलाद बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। The steel is then use for making rails, bridge, ships, girders, surgical instrument and utensils. और फिर ये जो है ये धातु, ये जो स्टील जो है कहाँ इस्तेमाल होते हैं? ये रेल्स यानी कि रेल की पटरियाँ देखी हैं जिन पर रेल जो जो गाड़ी जो ट्रेन है वो चलती है और रेल की पटरियाँ बनाने के लिए, ब्रिज यानी कि पुल बनाने के लिए, शिप्स बहरी जहाज़ बनाने के लिए, गार्डर्स बनाने के लिए और सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट कौन से होते हैं? ये जो ऑपरेशन के सामान जो होते हैं वो बनाने के लिए और यूटेंसिल्स बर्तन बनाने के लिए फिर इस्तेमाल होते हैं। आगे है लस्टर। लस्टर किसे कहते हैं? चमक को कहते हैं। Freshly cut metals have brilliant shine called lustre. ताज़ा कटी हुई धातें जो होती हैं उसमें चमक होती है, बहुत अच्छी चमक होती है, शानदार चमक होती है उसमें। For example aluminium is used for making utensils. मिसाल के तौर पर एल्युमिनियम जो है बर्तन बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। And pictures frames due to its lustre, और जो तस्वीरों के फ्रेम होते हैं उसमें बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। क्यों किया जाता है? क्योंकि इसमें चमक होती है। Gold gold and silvers are used to make ornaments because of their shine. Gold और सिल्वर यानी कि सोना और चांदी जो है उससे क्या जेवरात बनते हैं और क्योंकि इसमें चमक होती है इसलिए इनसे जेवरात बनाने में मदद मिलती है। हमारा फोर्थ यूज़ है मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट्स यानी कि नुक्ता पिघलाओ, मेल्ट पिघलने को कहते हैं एंड बॉइलिंग पॉइंट नुक्ता खुलाओ यानी कि बॉयल करना, खोलने के पानी जब उबलता है उसे कहते हैं खुलाओ। Metals have high melting and boiling points points. जो मेटल्स जो धातें होती हैं उसके जो उसका जो बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट जो होते हैं वो दोनों ही बहुत ज़्यादा होते हैं। Due to this property iron, copper and aluminium are used to make kitchen utensils. इसी खासियत की वजह से जो कॉपर और एल्युमिनियम है वो किचन के बर्तन बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। फिफ्थ यूज इसका फिफ्थ यूज है इसका स्ट्रेंथ एंड मेलिबिलिटी यानी कि मजबूती और लचक। Metals are used to make sheets, wires and springs due to their property of strength and malleability. जो ये धातें जो हैं धातुओं को अपने मजबूती और लचक की वजह से इसमें ये खसूसियत पाई जाती हैं क्या कि ये मजबूत भी होती हैं और लचकदार भी होती हैं। इसी खसूसियत की बिना पर इससे क्या बनती हैं? चादरें यानी कि शीट्स बनती हैं, वायर्स, तारें और स्प्रिंग बनाए जाते हैं। किस वजह से बनाए जाते हैं? क्योंकि इनमें खासियत पाई जाती है मजबूती की यानी कि स्ट्रेंथ एंड मेलिबिलिटी यानी कि ये लचकदार होती हैं, इस वजह से इनसे ये चीज़ें बनाई जाती हैं।
नंबर सिक्स एंड लास्ट है कंडक्टिविटी यानी कि मौसलियत। Metals like copper and aluminium are used in electrical wiring. Metals जैसा कि कॉपर ये भी मेटल है, एल्यूमिनियम ये भी मेटल है, ये ना इलेक्ट्रिकल वायरिंग में जो बिजली की वायरिंग होती है घरों में उसमें इस्तेमाल की जाती है। They have the property property to allow the electricity to pass through them. इनमें ये खासियत पाई जाती है कि इनके अंदर से बिजली गुजर जाती है, इसलिए इसीलिए ये घरों में जो वायरिंग होती है बिजली के तारों की, तो इससे वो कॉपर और एल्यूमिनियम की की जाती है। This property is called conductivity, इसलिए इस इस की खासियत, इसी खासियत की वजह से इसे कंडक्टिविटी कहा जाता है। स्टूडेंट्स, ये येलो बॉक्स में जो अलॉय दिया हुआ है, ये मैं अलॉय यानी कि भरत को कहते हैं, अलॉयज या भरत। इसका शॉर्ट क्वेश्चन मैंने आपको पिछले अपने लेक्चर में बताया था, उसमें लिखा था वो वाला, वहाँ से आपने याद करना है। ये अलॉय क्या होता है? An interesting property of metal is ability to form alloys. धातुओं की एक दिलचस्प खासियत इनके अलॉयज बनाने की सलाहियत है। An alloy contains more than one metal. Alloy में क्या होता है? अलॉय यानी कि भरत में एक या एक से ज़्यादा मेटल्स पाए जाते हैं। German silver is an alloy of copper, zinc and nickel. जो जर्मन सिल्वर होता है वो किसका अलॉय होता है? वो कॉपर का, जिंक का और निकल का अलॉय होता है। किस, कौन जर्मन सिल्वर जो है इन तीन चीज़ों का अलॉय, इन तीन चीज़ों का अलॉय से बना होता है। It is used in jewellery, ये ज्वेलरी में इस्तेमाल होता है। Brass is the alloy of copper and zinc which is used to make pipes, hose nozzles and jewellery. और जो ब्रास किसे कहते हैं? पीतल को। पीतल तांबे और जिंक का अलॉय है जो पाइप, नोजल्स और ज्वेलरी यानी कि जेवरात में इस्तेमाल किया जाता है। स्टूडेंट्स, आज का हमारा दूसरा टॉपिक है physical properties and uses of common non metals, यानी गैर धातुओं के तबी ख़वास और उनके इस्तेमाल। इससे पहले हमने जो मेटल्स के पढ़े थे इस्तेमाल, अब हमने पढ़ने हैं नॉन मेटल्स के। Non metals are found in solid, liquid and gaseous state. जो नॉन लिक्विड नॉन मेटल्स जो होते हैं, गैर धातु जो होती हैं, वो सॉलिड में, ठोस, माया और गैस हालतों में पाई जाती हैं। Most non metals are not hard, और जो ज़्यादातर जो गैर धातुएं होती हैं वो सख्त नहीं होती हैं। Most non metals have no shine और लस्टर, और ज़्यादातर जो गैर धातु नॉन मेटल्स होती हैं उनमें चमक भी नहीं होती है। They have low melting and boiling point, उनके मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट भी कम होता है। Most non metals are bad conductor of electricity, ज़्यादातर जो होती हैं नॉन नॉन मेटल्स उसमें से बिजली नहीं गुजर सकती। However graphite is a good conductor of electricity, ताहम जो ग्रेफाइट है वो बिजली की अच्छी कंडक्टर होती है, यानी कि बिजली उसमें से पास हो जाती है। Non metals are widely used in our daily life. जो नॉन मेटल्स है हमारे आम रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल, बड़े पैमाने पे इस्तेमाल होते हैं। नॉन मेटल्स का पहला यूज़ क्या है? Number one, air contain several gases which are non metals elements. हवा कई गैसों पर मुश्तमिल होती है जो गैर धाती एलिमेंट्स होती हैं। Number two, welders use flame of oxyfuel for cutting and welding metals. जो वेल्डर्स हैं हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का शोला धातुओं की कटाई और वेल्डिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। Number three, hydrogen and nitrogen gases are used in the manufacture of urea, यानी फर्टिलाइजर खाद को कहते हैं। हाइड्रोजन यूरिया खाद की, यूरिया खाद की तैयारी में हाइड्रोजन जो है और नाइट्रोजन जैसी गैसें इस्तेमाल होती हैं। Number four, Banaspati ghee is manufactured by the use of hydrogen and vegetable oil. Hydrogen gas और बनास्पति जो तेल जो होती है उनके इस्तेमाल से क्या बनता है? बनास्पति घी बनता है। ये बनास्पति घी जो है वो किस तरह बनते हैं? जो आप लोगों के घरों में डेली इस्तेमाल होता है वो हाइड्रोजन और वेजिटेबल ऑयल, नबाताती जो ऑयल है इसको इससे मिलाकर जो बनास्पति घी जो है वो बनाया जाता है। Number five, phosphorus is used in match industry, यानी कि जो माचिस की सनत में फास्फोरस इस्तेमाल होती है। Oxygen gas is used in hospitals, oxygen जो हॉस्पिटल में ऑक्सीजन गैस इस्तेमाल की जाती है, यानी कि जब अक्सर देखोगे पेशेंट्स की हालत क्रिटिकल होती है, उसको सांस नहीं आ रहा होता तो उसको फेस पे उसके नाक पर एक मास्क लगा दिया जाता है जहाँ से उसको ऑक्सीजन मिलती है। इसलिए जो ऑक्सीजन जो है हॉस्पिटल में भी इस्तेमाल की जाती है। Carbon as diamond is used in jewellery, जो कार्बन जो है ये हीरे हीरे के तौर पर कार्बन ज्वेलरी में इस्तेमाल की जाती है। ग्रेफाइट यानी कि carbon is used by mixing with clay in pencils. Graphite यानी कि कार्बन को चिकनी मिट्टी में मिलाकर पेंसिलों में इस्तेमाल किया जाता है। ये जो आप पेंसिल यूज़ करते हैं आपको पता लग गया होगा कि वो कैसे बनती हैं, वो वो किस तरह बनती हैं कि चिकनी मिट्टी ग्रेफाइट जो है उसको मिट्टी में मिला के, यानी कि चिकनी मिट्टी में जब मिलाते हैं तो फिर वो उस तरह उस पेंसिल बनाई जाती है।
आगे डू you know देखें, डायमंड यानी कि कार्बन इज नॉन मेटल, ये नॉन मेटल डायमंड जो है नॉन मेटल होता है, but it is hardest matter on the earth. ये ज़मीन पर सबसे सख्त तरीन जो है ये मैटर होता है, होता है मैटर मीन मादा होता है। It is shiny and is used is in jewellery, ये चमकदार होता है इसलिए इसको हम ज्वेलरी में इस्तेमाल करते हैं। It is also use to cut glass, और जो हीरा जो होता है डायमंड वो ग्लास यानी कि शीशे को काटने में इस्तेमाल होता है। यहाँ पे आपको एमसीक्यू आ सकता है कि जो हार्डेस्ट मैटर है जो अर्थ पे वो कौन सा है, डायमंड है, और दो तीन ऑप्शन और दिए होंगे तो आपने डायमंड पर ही टिक करना है। पेज नंबर 56 पर एक्सरसाइज दी गई है। इसका लॉन्ग क्वेश्चन नंबर वन है, relate physical properties of metal elements with their uses. धाती एलिमेंट्स के तबी ख्वास का ताल्लुक इनके इस्तेमालात से जोड़िए। इस लॉन्ग क्वेश्चन का आंसर पेज नंबर 47 और 48 पर दिया गया है। ये आपको नज़र आ रहा है 47 पेज, यहाँ से स्टार्ट करना है अपने physical properties and use of metals, यहाँ से स्टार्ट करना है। और नेक्स्ट पेज 48 पर देखें, ये 48 पेज है, इसमें जहाँ कंडक्टिविटी लास्ट जो पॉइंट था हमारा कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी तक इसका आंसर है यहाँ तक। लॉन्ग क्वेश्चन नंबर वन का आंसर है। और स्टूडेंट्स इसमें अब शॉर्ट क्वेश्चन आपने अगर तो आपने लॉन्ग क्वेश्चन याद कर लिया है तो अगर कोई सा भी शॉर्ट क्वेश्चन आता है तो आपके लिए इजी हो जाता है उसको अटेम्प्ट करना। वैसे शॉर्ट क्वेश्चन एक अलाई का था, इसमें सिर्फ एक था जो अलहदा लिखना था, इसीलिए मैंने उसको इसको अपने पिछले लेक्चर में लिख दिया था, लेक्चर नंबर आई थिंक 14 में वो कर दिया था, तो वहाँ से आपने वो याद कर लेना। बाकी ये दो, दो टॉपिक करवाए थे और ये वाला टॉपिक जो आपका था ये लॉन्ग क्वेश्चन नंबर वन का आंसर था, इसलिए आपने ये याद करना है। ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़। Subscribe our channel and press the icon bell icon.